Board exam 2021 के छात्रों के लिए आज दो बड़ी खबरें निकल कर आई हैं। अगर आप भी बोर्ड एग्जाम के छात्र हैं, कक्षा दसवीं या बारहवीं के छात्र हैं तो आज आपके रिजल्ट को लेकर दो बड़ी खबरें निकल कर आ रही है। काफी दिनों से कक्षा दसवीं और बारहवीं के छात्र अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। अब जल्द ही उनके रिजल्ट का इंतजार खत्म होने वाला है।
है।
दोस्तों, पहले उम्मीद लगाई जा रही थी कि पंद्रह तारीख के बाद कक्षा दसवीं के छात्रों का रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा और बीस तारीख के बाद हो सकता है कि कक्षा बारहवीं के छात्रों का रिजल्ट भी आ जाए। लेकिन दोस्तों, अभी तक ना कक्षा दसवीं के छात्रों का रिजल्ट आया है, ना ही कक्षा बारहवीं के छात्रों का रिजल्ट।
और
अभी तक कुछ ही राज्यों ने कक्षा दसवीं और बारहवीं के छात्रों का रिजल्ट जारी किया है।
तो
दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि आज आपके राज्य से क्या बड़ी खबर निकल कर आ रही है। इसीलिए सबसे पहले आप अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
और
साथ ही साथ हमें कमेंट में अपने राज्य का नाम जरूर बताना, ताकि आपके राज्य से जुड़ी जो भी बड़ी खबर निकल कर आए हम आप तक पहुंचा सके सबसे पहले। तो दोस्तों, आज की पहली और सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है यूपी बोर्ड से।
तो
उत्तर प्रदेश सरकार के माध्यमिक शिक्षा परिषद के छप्पन लाख से भी अधिक छात्र छात्राओं के हाई स्कूल और इंटरमीडिएट यानी कि कक्षा दसवीं और बारहवीं के छात्रों का रिजल्ट आने वाला है।
से और
जल्द ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ परिणाम की तारीख घोषित करेंगे। कोरोना की दूसरी लहर की वजह से पहली बार बिना परीक्षा के परिणाम आएगा।
गा
वैसे तो दोनों कक्षाओं के रिजल्ट का फॉर्मूला सार्वजनिक है और कोई भी बच्चा फेल नहीं होगा। ऐसे में रिजल्ट को लेकर छात्र छात्राओं का कौतूहल कॉलेजों पर टिका है, क्योंकि पिछली परीक्षाओं में मिले अंकों को कॉलेजों ने ही वेबसाइट पर दर्ज किया था और यही अंक परिणाम के आधार होंगे।
को
तो चलिए जानते हैं दोस्तों आज की अगली और बड़ी खबर।
तो
दोस्तों, आज की अगली और बड़ी खबर सीबीएसई बोर्ड से निकल कर आ रही है।
य
दोस्तों, सीबीएसई बोर्ड ने कक्षा बारहवीं के छात्रों का परिणाम जारी करने के लिए सभी स्कूलों को 22 जुलाई तक यानी कि आज तक का अंकों को मॉडरेट करने के निर्देश दिए थे। इसका मतलब दोस्तों यह है कि सभी स्कूलों को सीबीएसई बोर्ड ने कहा था कि 22 जुलाई तक आप बच्चों के अंकों को मॉडरेट कर दीजिए और बोर्ड ने 16 जुलाई से पोर्टल को खोल दिया है ताकि स्कूलों को अंकों का मॉडरेशन पूरा करने में किसी भी तरह की कोई भी परेशानी ना हो।
थे। ने।